नमस्कार दोस्तों सुबह सुबह खाली पेट साधा पानी पीना या निबू पानी पीना कितना फैदे मन होता है ये तो लगभग हम सभी को पता है पर क्या आप जानते हैं कि निबू पानी में थोड़ी सी हल्दी मिला कर पी लेना भी उतना ही फैदे मन्द है तो आईए हम आपको विस्तार से हल्दी पानी बनाने का तरीका विधी और उनसे निरोग रहने के बेमिशाल फैदों को बाहरे में बताते है हल्दी वाला पानी बनाने का तरीका फिर उसमें स्वात के नुसार सहद मिलाए हल्दी कुछ समय बाद नीचे बैठ जाती है इसलिए पीने से पहले इसे अच्छे से मिक्स कर पिए हल्दी पानी पीने के फैदे एंटी कैंसर गुणों से भरपूर हल्दी में करक्यूमिन नमक केमिकल की मौझूदगी इसे एक ताकतवर एंटी ऑक्सिजेंट बनाता है जो कैंसर पैदा करने वाली को सिकाओ से लड़ती है पाचन दुरुस्त रखे कई सोदों से या बात साबित हुई है कि नियमित रूप से हल्दी का सेवन करने से पित ज्यादा बनता है जिससे आपका आहार आसानी से हजम हो जाता है और आहार के अच्छे से हजम होने से आप पैट समंधी बिमारिया से बचे रहते हैं इसलिए अगर आप अपने पाचन को दुरुस रखना चाहते है तो आज से ही अपने दिंचरिया में हल्दी वाले पानी को सामिल करें सरीर की सुजन कम करें हल्दी में कर्क्यूमीन नामा केमिकल की मौजुदगी की कारण या दवा के रूप में काम करता है और या सरीर की सुजन कम करने में सायक होता है सरीर में चाहे कितने भी सुजन क्यों नहों हल्दी वाला पानी पीने से कम हो जाती है इसके अलावा कर्क्यूमीन के कारण या जोडों के दर्द और सुजन को दूर करने में दवाईयों से भी ज्यादा अच्छी तरह से काम करता है दिमाग तेज करें हल्दी दिमाग के लिए बहुत अच्छी होती है अगर आप सुबा के समय गर्म पानी में हल्दी मिलाकर पीते है या आपके दिमाग के लिए बहुत अच्छा रहता है भूलने की विमारी जैसे डिमेंसिया और अल्जाइमर को भी इसके नियमित सेवन से कम किया जा सकता है दिल को दुरूस्त रखें हल्दी वाला दूद दिल की सेहत के लिए भी बहुत अच्छा होता है इसे पीने से खून जमता नहीं है और साथ ही ये खून साप करने भी मददगार होता है इसके अलावा इससे खून की धमनियों में जमाओं भी हड़ जाता है हल्दी वाला पानी भी दील को दूस रखने के लिए ऐसे ही काम करता है लिवर की रक्षा करें हल्दी का पानी टॉक्सिक चीजों से आपके लिवर की रक्षा करता है और खराब लिवर सेल्स को दुबारा ठिक करने में मदद करता है इसके अलावा या पित्तासर के काम को ठीक करने में मदद करता है जिससे आपके लिवर की रक्षा होती है उम्र के असर को करे बेशर गर्म पानी में नीबू, हल्दी पाउडर और सहथ मिलाकर पीने से या शरीर के विजहले पदार्द बाहर निकलने में मदद गार साबित होता है इसके अलावा इसे निमित रूप से पीने से फ्री रैडिकल्स से लड़ने में मदद मिलती है जिससे शरीर पर उम्र का असर कम और धिरे धिरे पड़ता है तो दोस्तों आपने हल्दी पानी के मदद पूर्ण फैड़ों के बारे में जाना अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर और सब्सक्रेब जरूर करें अब मिलते हैं अगले वीडियो में